अगमन प्रस्थान का स्टेटिस बताता है यानि आने जाने का सही टाइम टेबल बताता है अगर इस बोर्ड को आप लाइब अपने फोन में देखना चाहते हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पे आये हैं वीडियो को बिना अस्कीप की हुए लाश्ट तक देखना पड़ेगा क क्यूंकि आज इस वीडियो में अस्टेशन में लगे हुए डिजिटल बोर्ड को फोन में दिखाने बाला हूं तो दोस्तों उसके लिए क्या काम करना पड़ेगा हम लोग को सबसे पहले स्टोर को अपेन करना पड़ेगा प्लेस्टोर को ओपन कर लेने क बाद सर्च बोक् होगा है Chris उसके बाद क्या काम करना है इसको डाउनलोड कर लेना है इंस्टॉल कर लेना है प्लेड कर लेना है अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो एक प्यारा सा लाइक कर देना मेरे चैनल पर नहीं है इस तरह के इन्फर्मेटिवल वीडियो देखना चाहते तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना उसके बाद दोस्तों देखिए यहां पे बहुत सारे आप्सन निकल के आते हैं इस आप्सन में आपको क्या काम करना है स्टेशन में लगे हुए डिजिटल बोर्ड को लाइब देखन देखना चाहते है तो यहां पर लिख दिए और यहां पर अटाइमिंग दे रहा है कि दो घंटा के अंदर जितने आंए जाने जाने वाले ट्रेन है सबी यहां पर दिखाएंगे, चार घंटा के अंदर आने जाने वड़े सभी train यहाँ पर करेंगे चलिए मैं चार घंटा पर कर लिया हूँ उसके गेट ट्रेंस पर क्लिक करेंगे गेट ट्रेंस पे जैसे इंग क्लिक करेंगे देखिए थोड़ा सा प्रोशेस होगा इस तरह का इंटरफिस निकल के आ जाएगा एक नमबर में देखिए आया हुआ है ट्रेंड नमबर पहले दिया हुआ है 03543 यहां पर देखिए फट्वर्म नमबर दिखा दे रहा है कि यहां पर देखिए जोड़क के 18 टाइम पर है यह देखिए ट्रेन नंबर हो गया डवल वण डवल फोर शेवें प्लेट फॉर्ब नंबर पाच पर आएगी देखिए यहां पर 19 बज के 19 मिनट यानि की साथ बज के 19 मिनट पर यह आएगी और सात बज के चोबिस मिनट में जाएगी राइट टाइम है अब दे यह नहीं आ करके 7 बच के 38 मिनट में आ रहा है यानि कि 2 गंटा 38 मिनट ट्रेन लेट है दोस्तों अब मैं बता दू कि इस ट्रेन का जो यहां पर रनिंग अस्टेटस है वो कैसे देखेंगे इस एप से आपको रनिंग अस्टेटस भी दिखाई देगा यहां पर देखिए रनि सक्ति पुझ पर उसकते हैं और यहां पर चेनरल है और यहां पर देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं जेनरल डबा भी इसमें पता कर सकते हैं आप की जेनरल डबा आगे है या पीछे है दोस्तों अगर इनफोर्मेशन अच्छा लगा तेक प्यारा सा लाइक कमेंट जरूर करना क्यूंकि आपका लाइक कमेंट हैं मोटीवेट करता है इस तरह का वीडियो बनाने पे मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर लेना थेंक्यू धन्यवाद